दोस्तों, आज के इस video में बात करने वाले हैं बॉलीवुड के दो बड़े सुपरस्टारों की दो बड़ी फिल्मों के शुरुआती छह दिनों के box office collection के बारे में, जिसमें दोस्तों बॉलीवुड सुपरस्टार akshaykumar और टाइगर श्रॉफ की मूवी Bade miyan chhote miyan शामिल है। तो वहीं दोस्तों बॉलीवुड के सिंघम Ajay Devgan की मूवी maidan के छह दिनों के box office collection की बात करेंगे। दोस्तों दोनों फिल्मों को ईद के दिन रिलीज किया गया था, लेकिन दोस्तों दोनों फिल्में box office पर एक फ्लॉप कैटेगरी की तरफ बढ़ रही हैं, कोई मूवी खास कमाई नहीं कर रही है। वहीं दोस्तों बात करें दोनों फिल्मों की आज के और अभी तक के टोटल box office collection के बारे में, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वहीं दोस्तों Ajay Devgan, टाइगर श्रॉफ, akshaykumar को इंडिया का बेहतरीन सुपरस्टार मानते हुए वीडियो को दिल से लाइक जरूर कर लें। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार akshaykumar और टाइगर श्रॉफ की मूवी Bade miyan chhote miyan के बारे में। तो दोस्तों इस मूवी को जहां अली अब्बास जफर के डायरेक्शन में बनाया गया था, वहीं इस मूवी का बजट था 350 करोड़ रुपए। इस मूवी में akshaykumar, टाइगर श्रॉफ, पृथ्वीराज सुकुमारन, सोनाक्षी सिन्हा जैसे कई बेहतरीन कलाकार देखने को मिले थे। वहीं दोस्तों बात करें इस मूवी के box office collection के बारे में, तो इस मूवी ने पहले दिन ईद के दिन इंडियन box office पर जहां 15 करोड़ पैंसठ लाख रुपए की कमाई की थी, तो इस मूवी के पहले दिन का world wide box office collection 36 crore 33 lakh रुपए का रहा था। इस मूवी ने दूसरे दिन कमाए थे 7 करोड़ 60 लाख रुपए का, तो तीसरे दिन इस मूवी ने 8 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की थी। Bade miyan chhote miyan movie ने चौथे दिन पहले संडे को कमाए थे 9 करोड़ 5 लाख रुपए, तो पांचवें दिन पहले मंडे को इस मूवी ने 2 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की थी। वहीं दोस्तों आज इस मूवी को सिनेमाघरों में छठवां दिन है। ये मूवी आज छठवें दिन इंडियन box office पर 2 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस मूवी के 6 दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो रहा है 45 करोड़ 60 लाख रुपए का। तो इस मूवी ने अभी तक total world wide box office पर 110 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। तो दोस्तों मूवी का बजट है जहां 350 करोड़ रुपए। दोस्तों मूवी box office पर एक डिजास्टर मूवी साबित हो चुकी है और ईद पर रिलीज होने वाली अब तक की सबसे बड़ी फ्लॉप मूवी साबित हो चुकी है। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ बात करें बॉलीवुड के सिंघम Ajay Devgan की मूवी maidan के 6 दिनों के box office collection के बारे में, तो दोस्तों maidan movie को जहां अमित शर्मा के डायरेक्शन में बनाया गया था, वहीं इस मूवी का बजट था 100 करोड़ रुपए। इस मूवी में Ajay Devgan, प्रिया मणि जैसे कई बेहतरीन कलाकार देखने को मिले थे। वहीं दोस्तों बात करें maidan movie के 6 दिनों के box office collection के बारे में, तो maidan movie ने पहले दिन इंडियन box office पर जहां 7 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई की थी, तो इस मूवी के पहले दिन का world wide box office collection 10 crore 70 lakh रुपए का रहा था। maidan movie ने दूसरे दिन इंडियन box office पर कमाए थे 2 करोड़ 75 लाख रुपए, तो तीसरे दिन इस मूवी ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ पाते हुए 5 करोड़ 75 लाख रुपए की कमाई की थी। maidan movie ने चौथे दिन पहले संडे को कमाए थे 6 करोड़ 40 लाख रुपए, तो पांचवें दिन मंडे को इस मूवी ने कल दोस्तों इंडियन box office पर मात्र 1 करोड़ 50 लाख रुपए की कमाई की। तो आज इस मूवी को सिनेमाघरों में छठवां दिन है। ये मूवी आज सिनेमाघरों में छठवें दिन इंडियन box office पर 1 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों maidan movie के 6 दिनों का टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन हो रहा है चौबीस करोड़ सत्तर लाख रुपए का। तो इस मूवी ने अभी तक total world wide box office पर तैंतीस करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। तो दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से maidan movie box office पर एक फ्लॉप मूवी साबित हो चुकी है और दोनों फिल्में box office पर कोई खास कमाई नहीं कर रही हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने दोनों फिल्मों को box office पर सिनेमाघरों में देखा है तो दोनों में से आपको सबसे बेस्ट मूवी कौन सी लगी? वहीं दोस्तों आपके हिसाब से दोनों फिल्मों का जो life time box office collection होगा वो दोस्तों कितना कितना होगा, बताइए कमेंट बॉक्स में अपनी राय। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट video में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोगों को दिल से धन्यवाद।